कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। कनिष्ठ सहायक वाले मत सोचना कि सर ने क्लास हमारी स्किप कर दी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको अब जैसे कल कमेंट सेक्शन में देख रहा था, सर कनिष्ठ सहायक के लिए भी करा दीजिए या ऐसा वैसा। बच्चों देखो, जीएस का पोर्शन तो मैं यही कहूँगा आपसे कि यही वाला पढ़ना है, ठीक है। उस टाइम पे भी मैं ये कहूँगा, थोड़ा सा क्या है ना, सामने पेपर है, अब हो क्या रहा, अगर मैं हिंदी या ऐसे टॉपिक पढ़ाऊँ तो वो बच्चों का क्या हो जा रहा है, डिस्टर्बेंस हो जा रहा है। वो मतलब मेजॉरिटी जो है, अधिकांश जो बच्चे हैं, क्योंकि forest Gaurd वाले भी हैं, उनका कनिष्ठ सहायक भी है, और कनिष्ठ सहायक वाले उनके पास इतना मतलब मटेरियल है, आप सिलेबस के हिसाब से आप हिंदी तो तैयार करके रख लीजिए। हिंदी 25 नंबर की वो कुछ भी नहीं है, वो सब पूरा का पूरा मैंने आपको कराया हुआ है, आप उतना ही एक बार तैयार कर लीजिए। 25 नंबर की हिंदी आप तैयार करके बैठ जाइए। उत्तराखंड आपको परीक्षा वाणी या विंसर ईयर बुक जो भी है, आप करंट अफेयर के पोर्शन को तैयार करके रख लीजिए। बाकी कंप्यूटर के लिए भी वहाँ फोल्डर बना हुआ है, ऐसा नहीं कि आप कंप्यूटर अलग से पढ़ेंगे, कंप्यूटर मेन मेन चीज़ मैं करा दूंगा, कंप्यूटर का फोल्डर भी बना है प्लेलिस्ट में, आप कंप्यूटर तैयार रखिए। हाँ, साइंस आप मत छुइए, मैं कह रहा हूँ साइंस में आते ही शुरू करूंगा, पहली क्लास अब साइंस की ही होगी, ठीक है, जब कनिष्ठ सहायक के लिए शुरुआत होगी। एक बार इस एग्जाम को मतलब 30 क्लासेस जीएस की कंप्लीट हो जाने दीजिए। और जो क्योंकि कनिष्ठ सहायक वाले हैं उनको जो स्ट्रेटजी चाहिए, उनको जो रणनीति चाहिए, इसके लिए इवनिंग में फिर वीडियो आएगी आज, ठीक है। फिर किस पे किस पे बेस्ड होगी वो, वो forest Gaurd के लिए ही होगी, ठीक है। अभी आप दिन की जो वीडियो है, अभी की वीडियो, इसके नोट्स बना लेना आज, क्योंकि यूकेपीएससी के लिए हमेशा से एक हॉट टॉपिक रहा है मुगल प्रशासन, मुगल साहित्य, मुगल चित्रकला, या क्योंकि मैं अकबर बाबर इनके वो नहीं पढ़ाऊंगा, कब कब गद्दी पे बैठे, कब युद्ध लड़ा, कौन सी प्रथा शुरू की, ऐसा कुछ नहीं। बेसिकली वहां से जो क्वेश्चन पूछते हैं वो आर्ट एंड कल्चर से पूछते हैं, वहां से आर्किटेक्चर से पूछते हैं, ठीक है। तो आर्किटेक्ट वगैरह ये सब पूछते हैं, स्थापत्य कला वगैरह, वो मैं आपको करा देता हूं आज, ठीक है। तो आज हमारी जीएस की ट्वेंटी फर्स्ट यानी इक्कीसवीं नंबर की क्लास है। आप सभी लोगों ने अभी तक की जो क्लासेस हैं, मुझे उम्मीद है कि आपने तैयार कर ली होंगी। बाकी फिर से एक बेहतरीन रणनीति आपको बताई जाएगी आज इवनिंग में, ताकि क्लास भी आपकी डिस्टर्ब ना हो और आपके अंदर का जो मोटिवेशन है, आपके अंदर की जो ललक है, आपके अंदर की जो भूख है, प्यास है इस गवर्नमेंट जॉब को पाने की, वो जिंदा रहे। वो मतलब ऐसा नहीं कि पटवारी या लेखपाल का पेपर हमारा, पटवारी लेखपाल या पुलिस कांस्टेबल का पेपर हमारा बहुत अच्छा नहीं हुआ सर, हम तो लूट गए, हम तो बर्बाद हो गए, हम तो सर कहीं के नहीं रहे, बचा लीजिए सर हमारे नैया डूबने से, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप लोग एक पेपर दो पेपर खराब हो जाने से इतना नहीं कि आप कुछ भी नहीं कर सकते। अपॉर्चुनिटीज आपके सामने होनी चाहिए, मौके आपके पास होने चाहिए। मैं तो ये कहूंगा किसी से भी 2023 तक का आपको एटलीस्ट क्या करना होगा, वेट करना होगा, ठीक है। देखिए आज हम पहला टॉपिक यहां से देखेंगे, मुगल चित्रकला, यानी मुगल चित्रकला, इससे भी वो क्वेश्चन पूछता है, ये भी उसका हॉट टॉपिक है, ठीक है। मुगल चित्रकला लिख लीजिए, इसलिए मैं आर्ट एंड कल्चर वाला ही पोर्शन पकड़ रहा इसको ज्यादा इसमें कुछ भी नहीं करा रहा, ठीक है। देखिए मुगल चित्रकला बेसिकली बच्चों तीन चार चीजें इसमें बनती थी। एक तो युद्ध से संबंधित दृश्य, एक पशु पक्षी व प्राकृतिक दृश्य, और तीसरा दरबारी चित्रण, ठीक है। यानी मुगल चित्रकला की तीन विशेषताएं बेसिकली क्या है। एक तो बनते थे युद्ध दृश्य, जो वॉर वगैरह होते थे, ठीक है, युद्ध दृश्य पहला। दूसरा ये बनाते थे पशु पक्षी, पशु, दूसरा क्या बनाते थे? पशु पक्षी व क्या अपने आप में प्राकृतिक दृश्य, ठीक है। तो लिखो पशु पक्षी व प्राकृतिक दृश्य सेकंड, ठीक है। और तीसरा करते थे दरबारी चित्रण, दरबारी चित्रण। बेसिकली ये तीन चीजें इनकी क्या रही थी अपनी चित्रकला की, हॉट टॉपिक रहा था, यानी हॉट पॉइंट रहा था कि आप पशु पक्षी का आप प्राकृतिक दृश्य बनाएंगे। और इसके लिए खासकर जहांगीर के समय जो मुगल चित्रकला था उसका जो गोल्डन एरा कहलाता है, स्वर्ण पीरियड कहलाता है, वो किसका टाइम था? जहांगीर का टाइम पीरियड था। तो पशु पक्षी और प्राकृतिक दृश्य, दरबारी चित्रण और युद्ध दृश्य इनके बहुत फेमस थे। और इसमें इनका एक चित्रकार था जो कि बेसिकली जहांगीर के समय था, उसका नाम था उस्ताद मंसूर। वो इस चित्रकला में दक्ष था, ठीक है। ये पशु पक्षी और चित्रकला में ऐसे लिखो उस्ताद मंसूर, ये जो व्यक्ति था, ये चित्रकार था, ये इस पे क्या था बच्चों, दक्ष था, यानी इसको बहुत अच्छी आ, मतलब क्या आती थी चित्रकला इस, इस वाले पे। और ये किसके दरबार में था? जहांगीर का दरबारी था ये, जहांगीर के समय, ठीक है। यानी जहांगीर के समय ये जहांगीर के दरबार में ये रहता था उस्ताद मंसूर। ये इस चित्रकला का बहुत फेमस था और जहांगीर ने भी इसी के आधार पे सर्वाधिक जो उसके चित्र दिखते हैं वो किस आधार पे दिखते हैं? पशु पक्षी व प्राकृतिकता के आधार पे दिखते हैं। प्राकृतिक नेचुरल, नेचुरल जो चीज होती है वो इसका चित्रकार माना जाता है, ठीक है। देखो चित्रकला की जो मुगल शैली थी उसका प्रारंभ किसके समय से होता है अगर पूछता है तो हुमायूं के समय से, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन लिखो, चित्रकला की मुगल शैली का प्रारंभ, चित्रकला की मुगल शैली का प्रारंभ किसके समय हुआ था? हुमायूं के समय इस चित्रकला की मुगल शैली का प्रारंभ हुआ था। और ये जो चित्रकला थी इसका जो गोल्डन समय था, लिखो चित्रकला की मुगल शैली का स्वर्णकाल, चित्रकला की मुगल शैली का स्वर्णकाल किसका शासनकाल कहलाता है पूछेगा तो जहांगीर का शासनकाल कहलाता है, ठीक है। जहांगीर का जो शासनकाल था वो चित्रकला की मुगल शैली का क्या था, गोल्डन पीरियड हुआ करता था, ठीक है। अब देखना चित्रकारी के लिए जो एक बहुत फेमस क्वेश्चन है, चित्रकारी के लिए कारखाना बनाया था हुमायूं ने, ठीक है। और एनसीईआरटी ये मानती है उस कारखाने का नाम था बच्चों निगार खाना, ठीक है। तो लिखो चित्रकला के लिए किसने कारखाना बनवाया था, निगार कार, निगार खान। लिखो चित्रकला के लिए किसने कारखाना बनवाया, पूरा लिखना आप लोग, ठीक है। चित्रकला के लिए किसने कारखाना बनवाया, आंसर हो जाएगा क्या, हुमायूं, हुमायूं ने बनाया था। और ये जो एनसीईआरटी है इस कारखाने का जो नाम बताती है, इसको आप लोग ध्यान रखना, वो बताती है इसका नाम क्या, निगार खाना। क्या बताती है, निगार खाना। इसके ब्रैकेट में लिख लो निगार खाना। अगर कभी क्वेश्चन पूछेगा कि ये निगार खाना क्या है तो आप बता दोगे हुमायूं के टाइम में चित्रकला का कारखाना था निगार खाना। ये कौन बता रहा है, एनसीईआरटी के हिसाब से, ठीक है। अगला लिखना है आपने, हुमायूं जब बच्चों आपको पता होगा बिलग्राम का युद्ध हुआ था, उसके बाद कन्नौज वगैरह के युद्ध हुए थे, उसके बाद शेरशाह सूरी के साथ जब इसका युद्ध हुआ था भाग गया था यहाँ से, फारस चला गया था। फारस में इसको दो चित्रकार मिले, उन्हीं चित्रकारों की बदौलत इसने चित्रकला सीखी थी, उसको यहाँ पर इंप्लीमेंट किया था। तो उसके साथ दो दो चित्रकार थे, उसका नाम लिखना आपको, सैयद अली व अब्दुल समार समर, ठीक है। ये किसके समय में फारसी चित्रकार थे? ये हुमायूं थे। तो लिखो हुमायूं के दो फारसी चित्रकार, ऐसे लिख लो आप लोग, हुमायूं के दो फारसी चित्रकार, हुमायूं के दो फारसी, फारस के, ठीक है, फारसी चित्रकार, यानी हुमायूं के समय के जो दो फारसी चित्रकार थे उनका नाम क्या था अपने आप में? सैयद अली, एक लिखो सैयद अली, और सेकंड आप लोग क्या लिखोगे, इसका नाम अब्दुल समर, ठीक है, लिखो अब्दुल समद। ये दो हुमायूं को क्या थे, चित्रकार थे, सैयद अली और अब्दुल समद, जो कि इसके फारसी चित्रकार हुआ करते थे, ठीक है। यहीं पर इन्होंने क्या किया बच्चों, एक दास्तान अमीर हमजा का चित्रांकन हुआ था, जो कि हुमायूं के काल से शुरू हुआ था और अकबर के काल से शुरू हुआ था। दास्तान ए हमीर जो मैं बता रहा हूं ये एक पुस्तक थी बच्चों, चित्र, ठीक है। इस पुस्तक का कंप्लीटली इन्होंने चित्र, चित्रण किया था, उसने चित्रकला थी उसके अंदर। तो क्या पता क्वेश्चन इस बार यही पूछ दे आपसे, तो आप क्वेश्चन किस तरीके से लिखोगे, देखो दास्तान ए अमीर, ऐसे लिखो, दास्तान अमीर हमजा, दास्तान अमीर हमजा का चित्रण, हमजा का चित्रण, ठीक है, चित्रण, ठीक है। ये कहां से शुरू हुआ? हुमायूं ने शुरू करवाया, हुमायूं शुरू करवाया, और कब कहां तक हुआ? अकबर के काल में पूरा हुआ, अकबर के काल में इसको क्या किया गया, पूर्ण किया गया, ठीक है। और हुमायूं का ही चित्रकार था जिसका नाम मैंने आपको बताया अब्दुल समद, उसी ने, ठीक है। अगला लिखो, दसवंत और वसावत किसके चित्रकार थे, किसके दरबार में, लिखो दसवंत प्लस वसावन किसके दरबार के चित्रकार थे? अकबर के दरबार में, लिखो अकबर के दरबार में ये चित्रकार थे, इनका नाम था दसवंत और वसावन, इसको भी ध्यान रखना है, अकबर के दरबारी थे। और बाद में ये माना जाता है कि ये तो बहुत मतलब फेमस चित्रकार था दसवंत, और लेकिन अपनी उम्र के बढ़ने के साथ साथ मानसिक रूप से विकृत हो गया था, मानसिक रूप से अपना संतुलन खो बैठा था, और बताया जाता है कि इसने आत्महत्या कर ली थी, सुसाइड कर ली थी, ठीक है। तो अगर कभी पूछता है कि अकबर का कौन सा जो चित्रकार था, जो अकबर का दरबारी था, तो जिसने बाद में क्या कर ली थी, आत्महत्या कर ली थी, तो कौन हो जाएगा वो, अपने आप में दसवंत हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपने यहीं पे लिखना है, यूरोपीय चित्रकार का प्रवेश, यानी यूरोपीय चित्रकला जो थी वो मुगल काल में किसके समय में प्रवेश की? अकबर। लिखो यूरोपीय चित्रकला का मुगल काल में किसके समय प्रवेश हुआ था?
यूरोपीय चित्रकला का प्रवेश किसके समय हुआ था? मुगल पीरियड में, ठीक है, ये अकबर के समय, यानी अकबर के समय यूरोपियन जो आर्ट चित्रकला थी उसका भी क्या हुआ था, मुगल टाइम पीरियड में प्रवेश हुआ था। अगला लिखो, मुगल चित्रकला ने उन्नति किसके समय की? जहांगीर, मैं बता चुका हूं, गोल्डन एरा। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, जहांगीर जो था बच्चों चित्राधार यानी एल्बम और वैयक्तिक चित्र पर बल देता था, ठीक है। तो लिखो, कौन सा मुगल सम्राट, कौन सा मुगल सम्राट, कौन सा मुगल सम्राट चित्राधार, चित्राधार होता है एल्बम बोलते हैं, ठीक है, चित्राधार ब्रैकेट में एल्बम लिख लो, प्लस क्या लिखोगे ब्रैकेट में एल्बम लिख लेना, जो आप लोग एल्बम देखते हैं ना उसी टाइप से, यानी कौन सा मुगल सम्राट चित्राधार वो वैयक्तिक चित्र का समर्थक था या वैयक्तिक चित्र का पसंदीदा था, ठीक है, इंडिविजुअल वैयक्तिक चित्र का क्या था, पसंदीदा था या का, का, का मतलब वो था जिसने शुरू की थी, जहांगीर। यानी किसने मतलब मुगल पीरियड में चित्राधार यानी एल्बम व वैयक्तिक चित्र को बल दिया, बल दिया लिखो जहांगीर ने दिया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन लिखना आपको, पहाड़ी स्कूल, राजपूत स्कूल, मुगल स्कूल और कांगड़ा स्कूल का संबंध है चित्रकला से। लिखो पहाड़ी स्कूल, पहाड़ी स्कूल, ठीक है, इसके अलावा कांगड़ा स्कूल, मुगल स्कूल, ठीक है, क्या क्या लिखा आपने, पहाड़ी school, Kangra school, Mughal school और राजपूत स्कूल, इसका संबंध लिख लीजिए, इधर लिख देता हूं, ठीक है, राजपूत स्कूल, अब इसको प्लस राजपूत स्कूल लिख, राजपूत स्कूल, इसका संबंध है मुगल चित्रकला से, मुगल चित्रकला से क्या था बच्चों इसका संबंध था, ठीक है। पहाड़ी school, Kangra school, Mughal school और अपने आप में राजपूत स्कूल, ये अपने आप में किससे है, अपने आप में किस चीज से संबंधित है, ये मुगल चित्रकला से। और एक इसमें क्वेश्चन और भी आता है, कौन सा जो मुगल सम्राट था प्रसिद्ध वीणा वादक था, यानी एक इंस्ट्रूमेंट वीणा आप लोग जानते होंगे, उसको बजाने में दक्ष था, वो था औरंगजेब, ठीक है। या कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है कि औरंगजेब इनमें से कौन सा क्या बजाता था, मतलब वो जो भी होता है अपने आप में इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। तो लिखो प्रसिद्ध वीणा वादक, प्रसिद्ध मतलब मुगल टाइम में, ठीक है, वीणा वादक ये था औरंगजेब। औरंगजेब अपने आप में प्रसिद्ध वीणा वादक था और इसने क्या किया था, संगीत पे बैन भी लगाया था, ठीक है। देखो संगीत पर बैन भी लगाया था इसने, प्रतिबंध लिखो, संगीत पर बैन लगाया था, लेकिन खुद क्या करता था, ये वीणा वादक था, बहुत ज्यादा फेमस, ठीक है। और ये मानता था कि संगीत जो है इस्लाम धर्म के खिलाफ है, इसलिए। अगला लिखना है आपको, तानसेन व हरिदास किसके दरबार में थे, लिखो तानसेन प्लस हरिदास, ये किसके दरबार में थे? क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है, तो आपका इसका आंसर हो जाएगा क्या? अकबर के दरबार में थे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना आपको, तानसेन व हरिदास अकबर के दरबार में लिखो। और कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है तानसेन का जो वास्तविक नाम था वो क्या था? ये था बच्चों तानसेन का वास्तविक नाम रामतनु पांडे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिखो। इसी को क्या बोला जाता है? रामतनु पांडे, ठीक है। रामतनु पांडे इसका क्या था? वास्तविक नाम था। और इसका जो मकबरा है वो है ग्वालियर में, एमपी। मकबरा कहाँ है इसका? ग्वालियर में इसका क्या है तानसेन का अपने आप में मकबरा, इसको भी आप लोग ध्यान में रखना, ठीक है। मूल नाम पूछेगा रामतनु पांडे, पांडुरंग, मतलब रामतनु पांडे। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, लाला कलावंत से हिंदी संगीत की शिक्षा किस शासक ने ली थी? अकबर ने। लाला कलावंत से क्या लिखोगे? लाला कलावंत से हिंदू संगीत की शिक्षा किस शासक ने ली थी? ठीक है, तो लिखो अकबर ने। लाला कलावंत से हिंदू संगीत की शिक्षा, हिंदू संगीत की शिक्षा किस शासक के द्वारा ली गई थी? अपने आप में अकबर के द्वारा इसको लिया गया था, ठीक है। तो ये था अपने आप में मुगल चित्रकला। अब देखना मुगल चित्रकला के बाद बच्चों सेकंड जो चीज आपकी इंपॉर्टेंट रहती है वो रहते हैं मुगल प्रशासन। तो सेकंड लिखो आप लोग मुगल एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। कोई भरोसा नहीं कि वो मुगल से क्वेश्चन फिर पूछेगा, क्योंकि उसका ना बहुत फेमस टॉपिक है। मैंने पहले भी कहा था आपसे, जब क्या कहते हैं जब भी पटवारी और पुलिस का एग्जाम नहीं हुआ था, मैंने कहा था मुगल से क्वेश्चन पूछता है। इस बार उसने जहांगीर वाला पूछा था और हो सकता है फ्यूचर में फिर वो पूछे, चाहे दरोगा का एग्जाम हो, forest Gaurd का हो, कनिष्ठ सहायक का हो, आर ओ आर ओ हो, कहीं ना कहीं आपको मुगल के क्वेश्चन दिखेंगे ही दिखेंगे, एंटी अपर जो भी है। पहला लिखो, इनका जो प्रशासन था बच्चों कैसे बटा था। देखो अगर कभी क्वेश्चन पूछता है इनके प्रशासन में सूबा क्या था, ये प्रांत था जिसको आपको आजकल राज्य बोलते हैं, ठीक है। इससे नीचे इनका सरकार हुआ करता था, क्या सरकार, और सरकार को क्या बोला जाता है, राज्य, सॉरी जिला, ठीक है। क्या बोला जाता है सरकार को, जिला बोला जाता है। और इसके नीचे इनके परगना हुआ करते थे या महल हुआ करते थे, परगना ऑब्लिक या महल। ये इनका क्या था, एडमिनिस्ट्रेशन था। जैसे आजकल आप लोग पढ़ते हो ना, जैसे पढ़ते हो केंद्र सरकार यानी केंद्र, उसके बाद राज्य, उसके बाद जिले वगैरह, इस प्रकार से, ठीक है। तो ये सूबा प्रांत था, सरकार जिला था, परगना। इनके उसमें एक और चकला नामक प्रशासनिक इकाई मिलती है। अब आप कहोगे सर चकला वही तो नहीं है, चकला बेलन वाला, वो नहीं है, ठीक है, आप गलत समझ बैठते हैं। तो चकला क्या था बच्चों, वो प्रांत और सरकार के बीच का, प्रांत और परगना के बीच का एक इलाका होता था जो जिला नहीं होता था। ध्यान से समझना, वो प्रांत और परगना के मध्य का एक इलाका होता था, लेकिन जिला नहीं होता था। ध्यान से समझना, ठीक है। तो चकला लिखो, यहीं पे करा देता हूं। चकला क्या था, प्रांत व परगना के मध्य क्षेत्र, मध्य का क्षेत्र, लेकिन जिला नहीं, ब्रैकेट में लिखो जिला या सरकार नहीं, ठीक है, जिला नहीं होता था, बस इनके मध्य का एक और क्षेत्र होता था, उसको चकला बोला जाता था। इसको बिल्कुल भी चकला बेलन मत समझना, ठीक है। अगला लिखो, इनके समय में जो सेना का प्रधान होता था, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, इस बार क्या पता नजर यहीं पड़ रही हो, सेना प्रधान, ठीक है, इसको बोला जाता था मीर बख्शी। यानी अगर कभी क्वेश्चन पूछता है मुगल शासनकाल में सेना का प्रधान कौन था, तो आपका आंसर हो जाएगा मीर बख्शी, ठीक है, ध्यान रखना। और मीर बख्शी क्या था बच्चों, एक तो मनसबदारों की नियुक्ति के आदेश जारी करता था, ठीक है, ये क्या करता था, मनसबदारों की नियुक्ति के आदेश, मनसबदारों की नियुक्ति आदेश जारी करता था ये, नियुक्ति आदेश, ठीक है। और मनसबदारी प्रथा इनके समय की, अकबर के समय की बहुत फेमस प्रथा है। उसमें अपने आप में वो बांट देते थे, वो सैनिक शक्ति के आधार पे उनका पद होता था एक हिसाब से देखा जाए, घोड़े की सैनिक, घोड़े सैनिक होंगे या हाथी घोड़े दोनों होंगे, सेना में उनका हेड होता था, उनका एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित है, ठीक है। ये मनसबदारों की नियुक्ति, इसके अलावा घोड़े दागना और सिपाहियों का मुआयना भी ये करता था और भूराजस्व अधिकारियों का पर्यवेक्षण भी करता था, ठीक है। यानी इसके अलावा लिखो इसमें घोड़े दागना प्लस सिपाहियों का मुआयना करना, क्या क्या काम होते थे, घोड़े दागना, घोड़े दागना प्लस सिपाहियों का मुआयना करना, सिपाही का, सिपाहियों का मुआयना, सैनिक का, ठीक है, मुआयना प्लस जो भूराजस्व होते थे, भूराजस्व अधिकारी थे, उनका क्या करता था, पर्यवेक्षण भी करता था, ठीक है। लिखो भूराजस्व अधिकारियों का पर्यवेक्षण, मतलब उनको होता नहीं वो देखना क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, का पर्यवेक्षण। और कई लोग तो ये कहते थे कि ये तनख्वाह भी ये देता था, वो कंफ्यूज है, ठीक है। तो मीर बख्शी जो इनका था, इनका फेमस क्या था बच्चों, सेना प्रधान होता था। अगला लिखो, मुहतसिब क्या होता था, लोक चरण, लोक मतलब जो लोक आचरण अधिकारी है, ठीक है। मुहतसिब लिखो, मुगल काल में सीधे सीधे लिखना, मुगल काल में मुहतसिब कौन होता था, लोक आचरण अधिकारी होता था, ठीक है। तो लिखो मुगल काल में मुहतसिब कौन होता था, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना इसको, मुगल काल में मुहतसिब कौन होता था, लोक आचरण अधिकारी, लोक आचरण अधिकारी यानी लोगों के आचरण को देखता था, ठीक है, अधिकारी ये होता था मुहतसिब, इसको क्या किया गया, बोला गया, ठीक है। अगला लिखो, इतालवी यात्री जो मुगल सेना में चिकित्सक नियुक्त हुआ था, मनुची था, ठीक है। एक इटली का एक यात्री आया था मुगल शासनकाल में, बाद में वो इनकी सेना में चिकित्सक नियुक्त हो गया, उसका नाम था मनुची। क्या लिखोगे, मनुची, ठीक है। लिखो इतालवी यात्री, इतालवी यात्री जो बाद में मुगल सेना में क्या होगा, मुगल सेना में चिकित्सक नियुक्त हुआ, चिकित्सक नियुक्त हुआ वो कौन था? मनुची था, ठीक है। एक इतालवी यात्री आया था यहाँ जो कि मुगल सेना में बाद में क्या हुआ, चिकित्सक नियुक्त हुआ, ठीक है। अगला लिखो, इनके समय में एक टर्मिनोलॉजी यूज होती है, वो माल। माल किस चीज के लिए यूज होता था? भू राजस्व के लिए, ठीक है। तो लिखो ये क्या था बच्चों, भू राजस्व था। मुगल काल में प्रयुक्त होने वाला माल शब्द किस चीज से संबंधित था? भू राजस्व। और ये राज्य की आय का प्रमुख स्रोत था। अगर कभी क्वेश्चन पूछता है मुगल काल में राज्य की आय का प्रमुख स्रोत क्या था? भू राजस्व। इसके ब्रैकेट में लिखो राज्य की आय का प्रमुख स्रोत, का प्रमुख स्रोत था क्या? प्रमुख स्रोत ये क्या था अपने आप में? भू राजस्व था, ठीक है। अगला देखना, देखो एक इनका शासक था बच्चों, उसने क्या किया था, तंबाकू पे प्रतिषेध लगा दिया था, तंबाकू के सेवन पे या तंबाकू के प्रोडक्शन पे, ठीक है। लिखो तंबाकू का प्रयोग निषेध किसने किया? तंबाकू का प्रयोग निषेध, यानी तंबाकू को बैन करने वाला मुगल शासक जो था जहांगीर था बच्चों। वो जहांगीर ने क्या किया, तंबाकू के प्रयोग को बैन कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, बटाई किस चीज के लिए यूज होता है इनके शब्द में? लगान निर्धारण का एक तरीका था, ठीक है। बंटाई शब्द का प्रयोग, बंटाई क्या होता था? लगान निर्धारण, लगान निर्धारण का तरीका। लगान समझते हो ना, आज के टाइम पे टैक्स मान के चलो का तरीका, किसानों से कृषकों से उनसे बटाई शब्द इनका यूज होता था। और ये इसमें जो बच्चों क्या किया था शाहजहां ने इसके लिए तीन प्रणालियां अपनाई थी, एक नक्श, एक नकदी या जब्ती, एक गल्ला बक्सी, ठीक है, बटाई। अब देखो लगान निर्धारण का तरीका था, तो इसमें शाहजहां ने ऐसे लिखो, शाहजहां द्वारा तीन प्रणालियां अपनाई गई, इसमें द्वारा तीन प्रणालियाँ अपनाई गई, ठीक है। वो तीन प्रणालियाँ क्या क्या थी, कभी क्या आपका क्वेश्चन पूछ दे कि इसमें ये क्या था करके। पहला लिखो आप लोग इसको, या तो इसको नस्क बोलोगे या मुक्ताई बोलोगे या कंतूत बोलोगे, ठीक है। नस्क, मुक्ताई और कंतूत, नस्क, मुक्ताई या कंतूत, कंतूत, ठीक है। ये क्या था, एक लगान निर्धारण का एक तरीका था जो कि शाहजहां द्वारा इसको शुरू किया गया था। दूसरा जो तरीका था बच्चों नकदी या जब्ती, ठीक है, नकदी या जब्ती, नकदी या जब्ती, दूसरा तरीका ये था लगान निर्धारण के लिए। और तीसरा जो इनका सिस्टम था उसको बोला गया गल्ला बक्सी या बटाई, ठीक है, गल्ला बक्सी या बटाई लिखो, गल्ला बक्सी ऑब्लिक बंटाई। ये क्या थे अपने आप में लगान निर्धारण का एक तरीका था मुगल शासनकाल में, जो कि अपने आप में शाहजहां द्वारा इसके लिए तीन प्रणालियां। अगला लिखो, अकबर के समय दक्कन में भूराजस्व किस आधार पर होता था, ठीक है। आप लोग लिखो ऐसे, अकबर के समय में दक्षिण में यानी दक्कन में, ठीक है, महाराष्ट्र वगैरह साइड, दक्कन में भूराजस्व, भू राजस्व प्रणाली किस आधार पर होती थी? हल की संख्या के आधार पर लिखो, हल की संख्या पर आधारित, हल के कितने हल हैं उसके आधार पे क्या करते थे, भू राजस्व का निर्धारण किया करते थे, ठीक है। और एक चीज मैं आप लोगों से कहूंगा, वो तो मैं पढ़ाऊंगा नहीं, जो भी forest Gaurd वाले हैं, ये, ये टोडरमल वाला जो सिस्टम है, ठीक है, यानी दहसाला प्रथा और अपने आप में टोडरमल वाले ने जो शुरू किया था भू राजस्व के लिए, ये पढ़ के जाना है इनका सिस्टम किसका, ये अकबर के समय का है, ठीक है। अगला लिखो, शाहरुख नामक चांदी का सिक्का किसने चलाया था? शाहरुख नामक चांदी का सिक्का, शाहरुख नामक चांदी का सिक्का बाबर के द्वारा चलाया गया था, ठीक है। ऐसे ही इनके समय में एक और चीज होती थी बच्चों, दाम। दाम क्या होता था? तांबे का सिक्का, तांबे का सिक्का, और इसके लिए जाना जाता है शेरशाह सूरी, ठीक है, बहुत फेमस था। हालांकि अकबर ने भी इसको बाद में चलाया था। और तो इसके ब्रैकेट में लिखो, इसमें लिखो दाम के ब्रैकेट में शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी, ठीक है। इसी तरीके से एक इनका सिक्का आता था रुपया, वो था चांदी का सिक्का, चांदी का, ठीक है, चांदी का सिक्का होता था रुपया मुगल काल में। शेरशाह सूरी ने दाम चलाया था और बाद में अकबर अगर आएगा इसमें अकबर, ठीक है, मुगल शासक कौन था? अकबर था, क्योंकि शेरशाह सूरी मुगल शासक नहीं था, ठीक है। ये अकबर ने जो है दाम चलाया था बाद में, लेकिन इसको प्रारंभ किया था किसने? शेरशाह सूरी ने। प्रारंभ किसने किया था पूछेगा तो शेरशाह सूरी ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो आप लोग, किसके सिक्के में राम सीता की आकृति और राम सिंह देवनागरी लेख युक्त मिलते हैं, ठीक है। राम सीता की आकृति अकबर के सिक्के में, राम सीता की आकृति, ठीक है, राम सीता की आकृति प्लस रामसी गीत किसके सिक्कों में मिलते हैं, या रामसी जो अपने आप में देवनागरी लेख किसके उसमें मिलते हैं, ठीक है, रामसी, राम सी देवनागरी लेख, लेख किसके सिक्के में मिलते हैं, किसके सिक्के में मिलते हैं लिखो, अकबर के सिक्के में। अकबर के सिक्के में राम सीता के चित्र और राम, रामसी नामक देवनागरी लेख भी मिलते हैं, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। अगला लिखो आप, मदद ए मास क्या था बच्चों? विद्वानों को प्रदान राजस्व मुक्त भूमि होती थी मदद ए मास, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुगल काल में मदद ए मास क्या था, ठीक है, अगर ऐसे क्वेश्चन पूछता है तो इसमें लिखो विद्वानों को प्रदान की गई राजस्व मुक्ति, मतलब ये टैक्स फ्री जिसको कह सकते हो, यानी राजस्व नहीं लिया जाएगा इसमें, तो लिखो मदद ए मास में विद्वानों को प्रदान राजस्व मुक्त भूमि, ठीक है, विद्वानों को प्रदान राजस्व मुक्ति भूमि मास, क्या लिखोगे, विद्वानों को प्रदान, को प्रदान राजस्व मुक्त भूमि, राजस्व मुक्त भूमि, इसको क्या बोला गया इनके समय में? मदद ए मास क्या किया गया, इसका टर्म दिया गया, ठीक है। अगला लिखना आपको, मनसबदारी प्रथा किसके द्वारा शुरू की गई? मोस्ट इंपोर्टेंट, मोस्ट से मोस्ट इंपोर्टेंट, forest Gaurd में आ गया समझो क्वेश्चन, मनसब, मनसबदारी प्रथा, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन लिखो, मनसबदारी प्रथा किसके समय में हुई थी? अकबर। प्रथा किसके समय शुरू, किसने शुरू की थी? अकबर ने की थी पंद्रह सौ सड़सठ में, 1567। मनसबदारी क्या थी ये नहीं पढ़ाऊंगा, ठीक है, इनकी एक सैनिक व्यवस्था से संबंधित था। और मनसबदारी प्रथा ये कोई ये नहीं है कि जेनेटिक होगा, इसमें योग्यता के आधार पे ये मनसब रखते थे, योग्यता आधारित था ये, ठीक है, योग्यता आधारित था, आनुवांशिक नहीं था। लिखो इसमें लिख दो आप लोग, योग्यता आधारित था, आनुवांशिक नहीं था। इसके अलावा जो मनसबदारी प्रथा थी वो दशमलव प्रणाली पर आधारित थी। लिखो दशमलव प्रणाली, अगर कभी क्वेश्चन पूछता है कि कौन सी अकबर का जो व्यवस्था थी वो दशमलव प्रणाली पर आधारित थी, मनसबदारी प्रथा हो जाएगा, दशमलव प्रणाली पर आधारित थी, इसको भी आप लोग देखना। और इसके अलावा इसमें एक और क्वेश्चन पूछ सकता है कि इसमें ये क्यों शुरू किया था, ये साफ व सुथरा प्रशासन के लिए, ठीक है, शुरू क्यों किया गया था, लिखो मनसबदारी की प्रथा के उसमें शुरू क्यों लिखो, साफ व सुथरा प्रशासन, साफ सुथरा प्रशासन हेतु, प्रशासन हेतु इसने क्या किया था, मनसबदारी प्रथा शुरू की थी। ध्यान रखना है इसको, मनसब जो जितने रखता था उसको उतनी पावर होती थी। जात एवं सवार जैसी इसमें दोहरी व्यवस्था लागू की गई थी, ठीक है, लिखो उसी में लिखना मनसबदारी में, ठीक है, जात व सवार नामक दोहरी व्यवस्था मनसब का ही हिस्सा थी, नामक दोहरी व्यवस्था, ठीक है। अब आपको कैसे जात सवार क्या होता है, ये कुछ नहीं है बच्चों, ये मनसबदारी में जात और सवार होते थे, जैसे किसी के पास हाथी प्लस घोड़े, दोनों प्रकार के सैनिकों का दल चलता था, एक के पास सिर्फ घोड़े का चलता था, इस प्रकार से सिस्टम है। आप अभी इतना ही याद रखो, ठीक है, जितना मैं बता रहा हूं। अगला क्वेश्चन आपको देखना है, जरीब क्या था इस इनके काल में, भूमाप हेतु एक प्रयुक्त होने वाला क्या था, भूमाप हेतु प्रयुक्त होता था। लिखो मुगल काल में या मध्यकाल में जरीब का क्यों प्रयोग, जरीब, जरीब तो उत्तराखंड में ही पढ़ा होगा ना आपने, भूमापन हेतु इसका प्रयोग किया जाता था। जरीब लिखो भूमापक था, ठीक है, जरीब क्या था मुगल काल में, जरीब भूमापन हेतु प्रयोग, भूमि की माप हेतु, भूमाप हेतु प्रयोग किया जाता किस किस का, जरीब का। ये भी आप लोग क्या करोगे, ध्यान में रखोगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा देता हूं सब, इसको आप प्रशासन का हिस्सा हट गया, ठीक है। अब लिखो कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, मुगलकालीन कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, हम मुगल काल यहीं पे खत्म कर दूंगा, फिर नहीं बताऊंगा, ठीक है। लिखो बुलंद दरवाजे का निर्माण किसने किया, बहुत इंपॉर्टेंट, बुलंद दरवाजा अकबर, कहां पर है बुलंद दरवाजा, फतेहपुर सीकरी में, फतेहपुर सीकरी में लिख देना, ठीक है। बुलंद दरवाजे का निर्माण पूछता है, ये अकबर ने किया था, कहाँ? फतेहपुर सीकरी। ऐसे ही एक आगरा की मोती मस्जिद है, मोती मस्जिद का निर्माण पूछेगा आगरा में, ठीक है, ब्रैकेट में लिखो आगरा। अगर मोती मस्जिद आगरा पूछता है तो शाहजहां हो जाएगा। और यही मोती मस्जिद अगर दिल्ली वाली पूछेगा औरंगजेब हो जाएगा, ठीक है। मोती मस्जिद दिल्ली का निर्माण पूछेगा तो औरंगजेब। कभी कभी ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं ना वहाँ, हल्के क्वेश्चन, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा गोल गुंबद भी बहुत पूछता है, गोल गुंबद का निर्माण किसने किया था? गोल गुंबद ये किया था बच्चों अपने आप में मोहम्मद आदिल शाह ने, ठीक है। लिखो मोहम्मद आदिल शाह द्वारा, मोहम्मद आदिल शाह द्वारा किसका निर्माण किया था? गोल गुंबद का निर्माण किया गया था, ये भी ध्यान में रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, युद्ध नहीं पढ़ा रहा हूं मैं आपको, ठीक है। पानीपत के सभी युद्ध देख के जाना, तालीकोट का युद्ध देख के जाना, हल्दी घाटी का युद्ध देख के जाना, तराइन के युद्ध देख के जाना। और बेसिक ये है, वैसे युद्ध वगैरह का जमाना चला गया, ठीक है। जब पहले आ, होते थे ना, जैसे नया नया मतलब exam, कॉम्पिटेटिव exam 2000, 2002, 4, 5, तब तक उसकी प्रासंगिकता भी थी। उस समय इतिहास को युद्ध के इर्द गिर्द ही घुमाया जाता था। अब आर्ट एंड कल्चर इसकी ओर ज्यादा फोकस हो गया, ठीक है। इसलिए मैं युद्ध वगैरह नहीं कर रहा हूं, तालीकोट वगैरह युद्ध देख के जाना। पंद्रह सौ पैंसठ। दीन पनाह का निर्माण किसने किया था? हुमायूं ने। लिखो दीन पनाह, लाइब्रेरी टाइप की थी इसकी, ठीक है। यहाँ ये बैठा रहता था, हुमायूं ने इसका निर्माण किया था। दीन पनाह का निर्माण पूछेगा तो किसके द्वारा किया गया था पूछेगा तो हुमायूं के द्वारा, ठीक है। इसी प्रकार से लिखो जहांगीर महल किसके द्वारा बनाया गया? जहांगीरी महल मोस्ट इंपोर्टेंट अकबर के द्वारा आगरा में। जहांगीरी महल, जहांगीरी महल किसके द्वारा बनाया गया? अकबर के द्वारा। और कहां पर है? आगरा में अवस्थित है। कौन सा? जहांगीरी महल, ठीक है। इसी प्रकार से लिखो आप एतमाउद्दौला का जो निर्माण है, जहांगीर का शासन, मतलब वो तो छोड़ दीजिए, शेरशाह सूरी का मकबरा लिखो सासाराम बिहार में, मोस्ट इंपोर्टेंट, शेरशाह सूरी का मकबरा ये कहां पर है? सासाराम बिहार। सासाराम बिहार में क्या है? शेरशाह सूरी का मकबरा है। इसको भी अपने आप में इंपोर्टेंट क्वेश्चन रख देना, ठीक है। हुमायूं का मकबरा लिखो दिल्ली में, हुमायूं का, इसका हुमायूं लिखा है ना मैंने, इसके आगे मकबरा लिख दो इसका, ये है बच्चों दिल्ली में, ठीक है। हुमायूं का मकबरा कहाँ है? दिल्ली में है, बहुत फेमस है, बहुत अच्छी जगह है, देखने जाना, घूमने जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, राबिया दौरानी का मकबरा औरंगाबाद में, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, राबिया, राबिया दौरानी का मकबरा, मकबरा, ठीक है। राबिया दौरानी का, का मकबरा है औरंगाबाद महाराष्ट्र में, ठीक है। लिखो औरंगाबाद है कहाँ? महाराष्ट्र में, यूपी में, देख के लेना है, मेरे मुंह से तो महाराष्ट्र निकला, चेक कर लेना औरंगाबाद कहाँ पड़ता है, ठीक है। राबिया दौरानी का मकबरा औरंगाबाद में। अगला लिखो, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ पर है? लखनऊ में, बड़ा इमामबाड़ा, बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ में लिखना है, ठीक है। बड़ा इमामबाड़ा कहाँ पे लिखोगे? लखनऊ में अवस्थित है, ये लिख देना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, जो एक बाबुल मक्का किसको कहा जाता था, यानी मुगल काल में बाबुल मक्का किसको कहा जाता था? लिखो बाबुल मक्का, मुगल काल में बाबुल मक्का किस बंदरगाह को कहा जाता था? सूरत बंदरगाह को, ठीक है, सूरत बंदरगाह को, पोर्ट को बाबुल मक्का कहा जाता था। किसके समय में? मुगल काल में, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, मुगलों ने नौरोज का त्योहार किससे लिया था? पारसियों से। नव वर्ष को नौरोज बोलते हैं ना ये लोग, नौरोज त्योहार किससे लिया? लिखो पारसियों से। क्या लिखोगे आप लोग? मुगलों ने नौरोज का त्योहार किसके द्वारा, किससे लिया था? पारसियों से लिया था, ये भी याद रखना अपना, ठीक है। अब ये तो ठीक है, लास्ट के दो तीन चीज और बता देता हूं मैं। जैसे ये मकबरे तो ठीक है, एक ना एक मकबरा पूछता है, वैसे अधिकांश पूछता है कि आपका इस बार आपकी forest Gaurd में यही क्वेश्चन पूछ दे, तो हम मुगल पीरियड जब इतना पढ़े रहे हैं तो इसको एंड भी कर देते हैं यहीं पे, ठीक है। तो दो तीन मकबरे आप लोग लिखना। अब्दुल रहीम खाने खाने का मकबरा लिखो, अब्दुल रहीम खाने खाने का मकबरा, खाने खान का मकबरा ये है बच्चों दिल्ली में। कहाँ लिखोगे? अब्दुल रहीम खान खाने का मकबरा दिल्ली में। इसी प्रकार से लिखो आप लोग औरंगजेब का मकबरा, औरंगजेब का मकबरा ये कहाँ लिखोगे? खुलदाबाद औरंगाबाद में, ठीक है। खुलदाबाद लिखो, खुलदाबाद ब्रैकेट में औरंगाबाद, खुलदाबाद औरंगाबाद, ठीक है। इसके अलावा एक लिख लो आप एतमाउद्दौला, मोस्ट इंपोर्टेंट, एतमाउद्दौला का मकबरा लिखो आप लोग कहाँ? आगरा में। और लास्ट लिखो शेख सलीम चिश्ती का मकबरा, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहां पर है? यह फतेहपुर सीकरी में, सीकरी। और आप लोग ये भी जानते होंगे कुछ विदेशी यात्री जो है मुगल शासन में भारत में आए थे, तो लिखो William Hawkins, most important, William Hawkins plus sir Thomas Roe किसके समय भारत आए थे? सर थॉमस रो किसके समय भारत आए थे? जहांगीर के समय। किसके समय आए थे भारत में? जहांगीर के समय। अगला लिखो टेवर्नियर किसके समय में भारत आया था? यह आया था शाहजहां। और इसके ब्रैकेट में लिखना इसने भारत में हीरे व हीरे खानों की, हीरे के खान की बात कही थी, ठीक है। लिखो ट्रेवेनियर ने भारत में हीरे प्लस हीरे खान की बात कही, ठीक है, हीरे खान की बात कही थी, ये भी लिख दो ट्रेवेनियर ने। और लास्ट लिखो मनुची, औरंगजेब के समय में भारत आया था, ठीक है। मनुची लिखो औरंगजेब, जो कि बाद में इनका इनमें चिकित्सक बना, मनुची, मनुची कहाँ लिखोगे? औरंगजेब।
के समय में भारत आया था, ठीक है। मुगल शासन पीरियड से इतने क्वेश्चन काफी हैं, बाकी पानीपत के युद्ध, खानवा का युद्ध, घाघरा का युद्ध और चौसा का युद्ध, इसके अलावा अपने आप में कन्नौज का युद्ध, बिलग्राम का युद्ध, तालीकोट का युद्ध, और ये जो है ये सब देख जाना, क्या पता एक नंबर आ जाए। वैसे मुझे लगता है कि आपको सब याद होगा, वो ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो सेशन है आपके ये जीएस में हाँ, कहीं ना कहीं आपको लाभ पहुंचाएगा आपके एग्जाम में, ये हमें मतलब उम्मीद करता हूं। बाकी ये सिर्फ forest Gaurd के लिए नहीं है, आपका पूरा का पूरा जो जीएस की तीस क्लासेस हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं करा देता हूं। लास्ट टाइम पे एग्जाम से पहले एक नज़र हर कोई डाल के जाना है, ठीक है। तो आप लोग इसको रिवाइज करिएगा। हम लोग फिर आज इवनिंग में forest Gaurd के लिए फिर आपको मैं थोड़ा सा गाइडेंस दूंगा, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बताऊंगा कि कैसे आपको पेपर एग्जामिनेशन हॉल में पेपर को डील करना है, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन पर, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.